हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे BARC यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के 2023 के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फीटर, टर्नर, वेल्डर के लिए है। और ये सेट नाइन रहने वाला है। इसके पहले मैंने आठ यानी कि एट सेट दे रखा है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, मैंने खजाना वाला वीडियो बना रखा है जो कि एग्जाम ओरिएंटेड वीडियो है। अगर आप लोगों ने इस वाले वीडियो को भी नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली पाँच से छः नंबर तो पक्के आपके आएंगे ही आएंगे। और फ्रेंड्स, इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हेलिकल स्प्रिंग पर भार पड़ने पर किस प्रकार का प्रतिबल उत्पन्न हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि सीआर। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो हेलिकल स्प्रिंग पर भार पड़ने पर सीयर उत्पन्न हो जाता है। अगला इसका पॉइंट है, हेलिकल स्प्रिंग के सिरे किसी विशेष कोण पर बनाए जाते हैं। अगला पॉइंट है, आमतौर पर इनका प्रयोग साइकिल स्टैंड या साइकिल कैरियर में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, लंबी शाफ्टों या मशीनों के घूमते हुए पुर्जों को सही स्थिति में रखने व सहारा देने वाले उपकरणों को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि बियरिंग कहते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो लंबी शाफ्टों या मशीनों के घूमते हुए पुर्जों को सही स्थिति में रखने व सहारा देने वाले उपकरणों को बियरिंग कहते हैं। अगला है, मशीन का जो भाग घूमते हुए हिस्सों को आधार प्रदान करता है बियरिंग कहलाता है। अगला है, बियरिंग घर्षण को कम करने वाला होना चाहिए। अगला है, बियरिंग शाफ्ट को सुचारू रूप से आधार प्रदान करने वाला होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है question number third, cell bearing बने होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि वाइट मेटल के बने होते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2007 में पूछा गया वो प्रश्न है। फ्रेंड्स, जितने भी सारे प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है वो सभी रिपीट होते हैं, इसीलिए आप सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे से बना लें ताकि आपके भी एग्जाम में अगर रिपीट हो तो आप आसानी से बना लेंगे। ओके फ्रेंड्स, अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सेल बियरिंग दो भागों में बने होते हैं। अगला है सेल बियरिंग की बाहरी बॉडी गन मेटल, ब्रॉन्ज और कास्ट आयरन की बनाई जाती है और अंदर वाइट मेटल या वेबिट मेटल की लाइनिंग की होती है। अगला सेल बियरिंग भारी कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला है, ये रिपीट हो गया है। अगला है, यह बियरिंग तापमान की एक बड़ी सीमा पर थकान स्थिति को बनाए रखती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, कम गति व अधिक भार के लिए बियरिंग किस धातु का बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कास्ट आयरन का बनाया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो कम गति व अधिक भार के लिए बियरिंग कास्ट आयरन का बनाया जाता है। अगला अधिक गति व अधिक भार के लिए बियरिंग कास्ट आयरन का बनाया जाता है, यानी कि दोनों में कास्ट आयरन का बनाया जाता है। अगला है सेल बियरिंग वाइट मेटल का बना होता है। अगला है बियरिंग मुख्यतः white metal, cadmium steel, chromium steel, copper, aluminium तथा सिल्वर या एलॉय स्टील के बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, किस बियरिंग में बियरिंग शाफ्ट के अक्ष के लंबवत लगी रहती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि जनरल बियरिंग। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जनरल बियरिंग में बेयरिंग शाफ्ट के अक्ष के लंबवत लगी रहती है। अगला है थ्रस्ट बियरिंग, तो एक्सियल लोड सहन करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। किसका? तो थ्रस्ट बियरिंग का। अगला है जनरल बियरिंग। जनरल बियरिंग में एक शाफ्ट या जनरल होता है जो कि सपोर्टिंग मेटल स्लीव या सेल में स्वतंत्र रूप में घूमता है। अगला है जनरल बियरिंग में कोई रोलिंग तत्व नहीं होता।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फुट स्टेप या पिवट बियरिंग प्रायः किसका बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि ये सभी, यानी कि ढलवा लोहा का भी बना होता है, ब्रॉन्ज का भी बना होता है, पीतल का भी बना हुआ होता है, यानी कि तीनों का। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फुट स्टेप या पिवट बियरिंग ढलवा लोहा, पीतल, ब्रॉन्ज का बना होता है। अगला है फुट बियरिंग को कुशलता से लुब्रिकेंट नहीं किया जा सकता। अगला है फुट स्टेप बियरिंग निम्नलिखित घटकों से बना होता है, जैसे कि बॉडी हो गया, डिस्क हुआ, पिन हुआ, बुश हुआ। अगला है फुट स्टेप बियरिंग का जो बुश होता है वो गन मेटल का बना होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, धीमी गति से चलने वाली शाफ्ट पर किस बियरिंग का उपयोग या प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि सॉलिड बियरिंग का। और ये जो प्रश्न जो है वो 2001 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो धीमी गति से चलने वाली शाफ्ट पर सॉलिड बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। अगला सॉलिड बियरिंग सामान्य तौर पर कम खर्चीले प्रकार के बियरिंग होते हैं। अगला ये कॉम्पैक्ट और हल्के होते हैं। अगला है सॉलिड बियरिंग के पास एक उच्च भार वहन क्षमता होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, जहां पर पार्ट के घिसने की संभावना होती है वहां किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि बुश बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो जहाँ पर पार्ट के घिसने की संभावना होती है वहाँ बुश बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। अगला है अन्य प्रकार के बियरिंगों के विपरीत जिनमें रोलिंग तत्व होते हैं, बुश बियरिंग द्रव स्नेहक पर निर्भर करते हैं। अगला है बुश बियरिंग की विशिष्ट शैलियों में slip bush bearing, flanged bush bearing, split bush bearing और क्लिंकर्ड बुश बियरिंग शामिल होते हैं। अगला है bush bearing hydrodynamic general bearing के समान है तथा रोटरी अनुप्रयोगों के अलावा वे रैखिक गति अनुप्रयोगों के लिए भी लोकप्रिय है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कम भार के लिए किस बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि सिंगल रॉ बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जिन स्थानों पर भार कम तथा बल चारों ओर से परे वो अधिक गति हो, वहाँ single raw bearing single raw bearing का प्रयोग किया जाता है। अगला, जिन बियरिंग में बाहरी एवं भीतरी रिंगों में केवल एक ही खांचा काटा होता है तथा इनमें गोलियों की एक ही पंक्ति होती है, उन्हें सिंगल रॉ बियरिंग कहते हैं। अगला, सिंगल रॉ बियरिंग का प्रयोग औद्योगिक पंप, कंप्रेसर, सामग्री संचालन, विद्युत मोटर्स में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से कौन सेल्फ अलाइनमेंट बियरिंग है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि बैरल रोलर बियरिंग। और ये जो क्वेश्चन है वो 2013 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो barrel roller bearing self alignment bearing है। अगला, इनका व्यास पूरी लंबाई में असमान होता है। अगला, ये बियरिंग सेल्फ अलाइनमेंट होते हैं जिनके कारण इसे शाफ्ट में सीधा रखने में कठिनाई नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसी थ्रेड की पिच ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किस गेज का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि स्क्रू पिच गेज का। और ये जो जो प्रश्न है वो 2019 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो किसी थ्रेड के पिच ज्ञात करने के लिए स्क्रू पिच गेज का प्रयोग या उपयोग किया जाता है, जबकि थ्रेड प्लग गेज अंदरूनी थ्रेड पार्ट्स और थ्रेड की लूजनेस और टाइटनेस बताता है। अगला फीलर गेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो दो सरफेसों के बीच का गैप चेक करता है कौन? तो फीलर गेज। अगला रेडियस गेज सभी प्रकार के कनकेव और कन्वेक्स रेडियस चेक करता है। अगला रेडियस गेज का प्रयोग लेइंग आउट के लिए भी किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक रैग बोल्ट किसका एक प्रकार है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि नींव बोल्ट का एक प्रकार है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो रैग बोल्ट एक फाउंडेशन बोल्ट यानी कि नींव बोल्ट है। अगला है, इस बोल्ट का उपयोग भारी मशीनों को पत्थर या कंक्रीट फाउंडेशन के साथ बांधने में किया जाता है। अगला है, इस बोल्ट का शेप जो होता है वो आयताकार होता है और यह लंबाई में टेपर होता है। अगला है, रैग बोल्ट पर खांचे बने होते हैं जिसके किनारे अंदर की ओर धंसे हुए बनाए जाते हैं। अगला है, फाउंडेशन बोल्ट मशीन के ढांचों को ज़मीन में जकड़े रहता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक में चूड़ी में समाविष्ट कोण का मान क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 29 डिग्री का होता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को अच्छे से देख लेते हैं, क्योंकि ये सारे इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आइए डिस्कस कर लेते हैं। तो एक में चूड़ी का जो समाविष्ट जो कोण होता है वो 29 डिग्री का होता है। अगला स्क्वायर थ्रेड जो होता है उसका जो कोण होता है वो कितना होता है, तो 90 डिग्री का होता है, नाम से पता चल रहा है स्क्वायर। अगला है मीट्रिक जो चूड़ी जो होता है यानी कि जो थ्रेड होता है इसका जो कोण होता है वो कितना होता है, तो 60 डिग्री का होता है। अगला बट्रेस जो थ्रेड जो होता है इसका जो एंगल जो होता है वो 45 डिग्री का होता है। अगला है BA थ्रेड यानी कि ब्रिटिश एसोसिएशन का जो थ्रेड जो है इसका जो कोण जो होता है वो कितना डिग्री का होता है, तो 47.50 डिग्री का होता है। अगला है बी एस पी थ्रेड और बी एस एफ थ्रेड तथा बी एस डब्ल्यू थ्रेड का जो कोण होता है वो कितना होता है, तो 55 डिग्री का होता है। अगला है बी एस पी, तो बी एस पी मतलब ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप, तो इसका जो थ्रेड का जो कोण का जो एंगल होता है वो कितना होता है, तो वो होता है 55 डिग्री होता है। अगला है बी एस डब्ल्यू यानी कि ब्रिटिश स्टैंडर्ड विथ वर्ड, तो इसका कितना होता है, तो इसका जो थ्रेड का जो एंगल होता है वो 55 डिग्री इसका भी होता है। अगला है बी एस एफ यानी ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन, इसका कितना होता है, तो इसका होता है 55 डिग्री होता है इसका भी थ्रेड का कोण। तो आई होप सभी का आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, वाशर के साथ षटकोणीय नट कौन सा है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि बाजूकोर नट। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो वाशर के साथ षटकोणीय नट बाजूकोर नट होता है। अगला है बाजूकोर नट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक ऐसा नट है जिसमें एक सिरे पर विस्तृत बाजूकोर होता है। अगला है जो एक एकीकृत वाशर के रूप में कार्य करता है। अगला है यह सुरक्षित होने वाले हिस्से पर नट के दबाव को विपरीत करने का कार्य करता है। अगला है ये नट्स ज़्यादातर आकार में षटकोणीय होते हैं और कठोर स्टील से बने होते हैं। अगला है बाजूकोर नट अक्सर जस्ता के साथ लेपित होते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, शाफ्ट के लिए बियरिंग में सामान्य तौर पर किस नट का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वर्गाकार शीर्ष वाला बोल्ट। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो शाफ्ट के लिए बियरिंग में आमतौर पर वर्गाकार शीर्ष वाला बोल्ट प्रयोग किया जाता है। अगला है बोल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो वे मूल रूप से चूड़ीकृत कीलक हैं जो सामान्य तौर पर नट के साथ उपयोग किए जाते हैं। अगला है बोल्ट निम्न प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा होता है? एक होता है हेक्सागोनल बोल्ट होता है, एक कैप हेड बोल्ट होता है, एक आई बोल्ट होता है, एक फाउंडेशन बोल्ट्स होता है, एक स्क्वायर हेड बोल्ट होता है, एक हुक बोल्ट होता है, एक टी हेड बोल्ट होता है, एक स्पेशन बोल्ट होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक नट के आयाम को किस संदर्भ में व्यक्त किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बोल्ट का सामान्य व्यास से। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो एक नट के आयाम को बोल्ट के सामान्य व्यास के संदर्भ में व्यक्त किया जाता है। अगला है नट का उपयोग एक समायोजन में बोल्ट के साथ किया जाता है। अगला है जो कंपन के साथ ढीला हो जाता है। अगला है नट बंद करने के उपकरणों के अलग-अलग प्रकारों का उपयोग स्थिति के स्थिति की कठोरता के आधार पर किया जाता है। अगला है जिसमें कीलक का उपयोग किया जाता है। अगला है एक बोल्ट एक बोल्ट शीर्ष या नट के आयाम को बोल्ट के सामान्य व्यास के संदर्भ में सटीक रूप से व्यक्त किया जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, अंगूठे और उंगलियों से कौन से नट को आसानी से संचालित किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि विंग नट को। और ये जो विंग नट है इसे फ्लाई नट के नाम से भी जानते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो अंगूठे और उंगलियों के मदद से आसानी से विंग नट संचालित होता है। अगला है, इसका अधिकतर प्रयोग हेक्सा फ्रेम में ब्लेड को टाइट और ढीला करने के लिए किया जाता है। अगला है, इस नट में दो विंग होती है इसलिए इसे विंग नट कहते हैं। अगला है, इसका प्रयोग बार बार खोलने व कसने वाले स्थान पर किया जाता है। अगला है, इसको खोलने के लिए किसी भी प्रकार के रिंच की आवश्यकता नहीं होती। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य चूड़ीकृत बंधक का एक प्रकार नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि नोक। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो निम्नलिखित में से सामान्य चूड़ीकृत बंधक का प्रकार नोक जो है वो नहीं है। अगला है, बंधक नट बोल्ट स्क्रू यानी कि पेच आते हैं। अगला है, बोल्ट एक मैकेनिकल अस्थायी बंधक यानी कि फास्टनर होता है। अगला है, बोल्ट नट की सहायता से दो पार्टों को जोड़ व जोड़े रखने का कार्य करता है। अगला है, बोल्ट पर बाहरी चूड़ी कटा होता है जबकि नट पर अंदरूनी चूड़ी यानी कि थ्रेड कटा रहता है। अगला है, बोल्ट ज़्यादातर माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। विशेष कार्य के लिए तांबा पीतल का भी बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, शाफ्ट के लिए बियरिंग में सामान्य तौर पर किस बोल्ट का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि वर्गाकार शीर्ष वाला बोल्ट का। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो शाफ्ट के लिए बियरिंग में आमतौर पर वर्गाकार शीर्ष वाला बोल्ट का उपयोग किया जाता है। अगला है, बोल्ट वे मूल रूप से चूड़ीकृत कीलक है जो सामान्य तौर पर नट के साथ उपयोग किए जाते हैं। अगला है, बोल्ट निम्न प्रकार के होते हैं, कौन कौन सा? तो एक होता है हुक बोल्ट, एक होता है आई बोल्ट, एक होता है फाउंडेशन बोल्ट, एक होता है वर्गाकार शीर्ष बोल्ट, एक होता है टी शीर्ष बोल्ट।
टी सीट्स वाला बोल्ट। अगला है, बोल्ट गोल रॉड से बनाया जाता है जिसके एक सिरे पर हेड तथा दूसरे सिरे पर चूड़िए कटी होती है। अगला है, बोल्ट अस्थायी फास्टनर यानी कि बंधक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, नीचे दी गई आकृति में दर्शाई गई बोल्ट के प्रकार की पहचान कीजिए। यानी कि इस वाले फिगर को देखकर बताना है कौन सा बोल्ट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि झुकाव नींव बोल्ट। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो दिए गए आकृति में झुकाव नींव बोल्ट यानी कि फाउंडेशन बोल्ट दर्शाया गया है। अगला है नींव यानी कि फाउंडेशन बोल्ट। तो कुछ मशीन के लिए यह नींव पर मशीनों को मजबूती से पकड़े रखने के लिए बहुत अनिवार्य होता है, उन्हें गतिमान होने से रोक रोका जाए, मतलब रोका जाता है। अगला है, इस उद्देश्य के लिए नींव यानी कि फाउंडेशन बोल्ट के अलग-अलग प्रकारों का उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए, फ्री pdf, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। फ्रेंड्स अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख ले, क्योंकि यहाँ से पाँच से छः नंबर तो फिक्स आपके आएंगे ही आएंगे, यानी इससे ज़्यादा भी पूछा जा सकता है, ठीक है। इसीलिए इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। Okay friends, thanks for watching.